हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं water purification on large scale. Small scale हम लोग अलग से वीडियो में पढ़ेंगे, आज हम लोग लार्ज स्केल के बारे में पढ़ना स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे आ, ये कहना चाहेंगे कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सेफ़ एंड होलसम वाटर। तो जनरली हम किसी भी वाटर को सेफ एंड होलसम कब कहेंगे? When water is intended for human consumption should be safe and wholesome. तो उसके लिए पर्टिकुलर क्राइटेरियाज रहना चाहिए। पैथोजेनिक बैक्टीरिया से फ्री होना चाहिए, हार्मफुल केमिकल सब्सटेंस से फ्री होना चाहिए, प्लेजेंट टेस्ट होना चाहिए, यूजेबल फॉर डोमेस्टिक पर्पज़ होना चाहिए। तो ये वाले जो क्राइटेरियाज रहते हैं ये इसे सेफ और होलसम बनाते हैं। वाटर is polluted और contaminated if it does not fulfil the above criteria. अगर ये वाले क्राइटेरिया जो रहते हैं, अगर ये इसको फुलफिल नहीं करेंगे तो ये सेफ एंड होलसम वाटर नहीं कहलाएगा। तो हम लोगों के लिए यूज़ के लिए हमें तो ये वाइवा पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है सेफ एंड होलसम वाटर को डिफाइन करना और इसके क्या क्या क्राइटेरियाज रहते हैं, तो इसलिए ये हमको पता होना चाहिए। Now coming to the purification of water on a large scale, तो थ्री हेडिंग्स के अंडर हैंड हम इसे पढ़ेंगे। सबसे पहला है स्टोरेज, सेकंड है filtration and third one is chlorination and disinfection. इस वीडियो में हम लोग स्टोरेज एंड फिल्ट्रेशन के बारे में पढ़ेंगे, क्लोरिनेशन और डिसइंफेक्शन को हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। Now storage, तो सबसे पहले किसी भी वाटर को हम लोगों को स्टोर करना बहुत ज़रूरी होता है। तो consideration amount of purification takes place, मतलब जितना ज़्यादा प्यूरिफिकेशन जो रहता है वो स्टोरेज के अंडर एंड ही होता है। तो सबसे पहले स्टोरेज के टाइम पे क्या रहता है, फिजिकल एक्शन होता है। लाइक मतलब 24 आवर्स के लिए वो स्टोर रहा तो ग्रेविटी की वजह से 90% of impurities will be settle down. इस कंडीशन में क्या रहेगा कि भाई वाटर क्लियर होगा and allows the light to penetrate. तो लाइट भी इजीली इसमें से क्लियर रहेगा तो लाइट पेनिट्रेट करेगी और 90% इम्प्योरिटीज़ जो रहती है वो सेटल डाउन हो जाती है। फिजिकल एक्शन के बाद हम आते हैं इसी में ही केमिकल एक्शन में क्या रहेगा, जो ऑर्गेनिक मैटर है वो ऑक्सीडाइज हो गया एरोबिक बैक्टीरिया से, जिसकी वजह से डिक्रीज हुआ फ्री अमोनिया और इंक्रीज हुआ कंसंट्रेट्स ऑफ नाइट्रेट्स। तो ऑर्गेनिक मैटर ऑक्सीडाइज हो गया एरोबिक बैक्टीरिया से और फ्री अमोनिया कम हो गया और कंसंट्रेशन ऑफ नाइट्रेट्स बढ़ जाता है। बायोलॉजिकल एक्शन में क्या रहता है, पैथोजेनिक ऑर्गेनिजम्स अब जो रहते हैं वो ग्रेजुअली डाई आउट, अब जो अब जो भी पैथोजेनेसिटी है वो कम हो जाती है उस वाटर की। लेकिन कई बार क्या रहता है, एल्गी जो रहता है वो बैड स्मेल और कलर दे सकता है वाटर को।
Now second heading के अंडर हैंड आते हैं अब हम फिल्ट्रेशन। अब फिल्ट्रेशन जो है ये सेकेंड स्टेज है प्यूरिफिकेशन ऑफ वाटर की, और थर्ड स्टेज तो क्लोरिनेशन एंड डिसइंफेक्शन है। फर्स्ट स्टेज हमने स्टोरेज पढ़ा। नाउ टू टाइप्स रहते हैं फिल्ट्रेशन भी, बायोलॉजिकल एंड मैकेनिकल। बायोलॉजिकल को हम स्लो सैंड फिल्टर भी कहते हैं एंड मैकेनिकल को हम लोग रैपिड सैंड फिल्टर भी बोलते हैं। नाउ ये डायग्राम है स्लो सैंड फिल्टर और बायोलॉजिकल फिल्टर से। तो इसको पहले हम लोग देख लेते हैं कि ये पूरा, आ, एक, आ, कॉलम रहता है, ब्रिक का बना हुआ रहता है, जिसको आगे हम लोग और डिटेल में पढ़ेंगे। यहाँ से हम लोग रॉ वाटर को एंट्री देते हैं, जिसकी वजह से क्या रहता है, कांस्टेंट हेड के तौर पे यहाँ पर रहता है। कई बार अगर यहाँ पे वाटर ओवरफ्लो हो जाता है तो यहाँ से उसको हम हट, डिस्कार्ड भी कर लेते हैं। तो ये सेकंड वाली जो ये वा, ये सेकंड वाला जो ये पोर्शन रहता है, यहाँ पे जो ये लेयर बनती है इसे वाइटल लेयर या फिर बायोलॉजिकल या बायोलॉजिकल जूलॉजिकल अलग-अलग लेयर जो लेयर्स रहती हैं जिनको हम अलग-अलग नाम देके हैं उसे शिमुट्स डेक के भी बोला जाता है। इसके नीचे वाले कॉलम को हम लोग फिल्टर बेड बोलते हैं। और ये वाला जो रहता है ये सपोर्टेड ग्रेवल रहता है, जो जहाँ पे सैंड के हम लोगों को थोड़ा, थोड़े थोड़े पार्टिकल्स वगैरह भी रहते हैं। और ये जो रहता है ये बैक फिलिंग का वॉल रहता है, जैसे कब कई बार हम लोगों को, बैक फिलिंग करनी पड़ जाए, ये कंट्रोल वॉल रहता है। और पानी यहाँ से फिल्टर होने के बाद में धीरे-धीरे यहाँ पे जाके इकट्ठा हो जाता है और फिर ट्रीटेड वाटर जो रहता है उसको हम आगे सप्लाई करते हैं। तो ये जो स्लो सैंड फिल्टर या बायोलॉजिकल फिल्टर है इसको हम और डिटेल में पढ़ते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो सबसे पहला हमने पढ़ा था elements of slow sand filter, तो सुपरनेटेंट वाटर और रॉ वाटर। देखिए हमने यहाँ पे ये सुपर, ये जो रॉ वाटर है ये यहाँ पे हम लोग यहाँ पे ये देते हैं, तो ये सुपरनेटेंट वाटर रहता है, ठीक है। तो ये क्या करता है, provide constant head of water, provide waiting period of some hours to undergo purification. मतलब एक तो वेटिंग पीरियड देता है और कांस्टेंट हेड देता है वाटर को। उसके बाद नीचे वाला जो पोर्शन रहता है वो होता है सैंड बेड, ठीक है। ये सपोर्टेड रहता है ग्रेडेड ग्रेवल से, जो हमने पढ़ा था, जिससे वाटर बहुत स्लोली परकोलेट करता है। तो फिल्ट्रेशन की रेट क्या रहती है, पॉइंट वन से point four M cube per hour per metre square, ठीक है। अब जो ये सैंड बेड जो है ये हमने पढ़ा, ये पूरा जो ये रहता है ये सैंड बेड रहता है, जिसका फिल्ट्रेशन जो रहता है ना यहाँ पे वो बहुत ज़्यादा स्लोली होता है, क्योंकि, अ, तभी तो हम लोग चाहते हैं कि हमारा वाटर एकदम से सही रेट में, अ, फिल्टर होके हमको मिले। तो जो लेयर होती है वाइटल लेयर, वो स्लाइमी ग्रोथ रहती है, जो cover, uh, slimy growth covering surface of the sand bed it Schmutzdecke और vital layer, zoological layer and biological layer. तो ये वाली जो लेयर है, ये वाली लेयर को हम वाइटल लेयर भी बोलते हैं।
ठीक है, तो अब इसमें क्या रहता है भाई, वाइटल लेयर में होता क्या है, थ्रेड लाइक एल्गाई रहता है, प्लैंकटन होते हैं, डायटम्स रहते हैं, बैक्टीरिया होते हैं। तो ये जो वाइटल लेयर की जो फॉर्मेशन है इसको हम राइपनिंग ऑफ फिल्टर भी बोलते हैं कि भाई जब आ, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि it is the heart of the slow sand filter. यहीं से ही तो सब तरीके से फिल्ट्रेशन हुआ और ये क्या करती है, ऑर्गेनिक मैटर को रिमूव करके ऑक्सीडाइज करती है अमोनिकल नाइट्रोजन को नाइट्रेट्स में और वाटर को प्यूरिफाई करती है। तो वाइटल लेयर होना बहुत ज़रूरी रहता है इसका फॉर्मेशन। उसके बाद आते हैं अब हम अंडर ड्रेनेज सिस्टम जो रहता है, तो ये जो हमने पढ़ा था ये, ये वाला जो पूरा पोर्शन, ये जो नीचे वाला जो है ये अंडर ड्रेनेज वाला रहता है और ये फिल्टर बेड जो रहता है ये सपोर्टेड ग्रेवल से, अ, सपोर्टेड रहता है जो सैंड बेड में आता है। ठीक है, under drainage system, it is the bottom of the filter bed. Filter bed का बॉटम होता है और इसमें परफोरेटेड पाइप्स रहते हैं जो कि आउटलेट्स देते हैं फिल्टर्ड वाटर को और फिल्टर मीडियम भी प्रोवाइड करते हैं। तो इसमें, अ, कंट्रोल वॉल्स भी रहते हैं जो कि क्या करते हैं, कांस्टेंट रेट ऑफ फिल्ट्रेशन को मेंटेन करते हैं और वेंचुरी मीटर मेजर करता है बेड रेजिस्टेंस को। यहाँ पे जो ये रहते हैं ये बेड रेजिस्टेंस को, ये सारा जो ये बैक फिलिंग को, ये सारे ये कंट्रोल वॉल रहते हैं और फिर यहाँ से सब कुछ इकट्ठा क्लियर वाटर जो रहता है वो ट्री-, यहाँ से हम ट्रीटेड वाटर से फिर हम, अ, ट्रीटेड वाटर को हम सप्लाई करते हैं। तो फिल्टर क्लीनिंग कैसे की जाती है? बेड रेजिस्टेंस जब भी बढ़ जाता है या तब हम लोग उसको क्लीन करते हैं। ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं उसके लिए सुपरनेटेंट वाटर को ड्रेन्ड ऑफ करते हैं। उसके बाद सैंड बेड को हम क्लीन करते हैं स्क्रेपिंग मेथड से। ये बात इंपॉर्टेंट है क्योंकि स्लो सैंड और रैपिड सैंड फिल्टर में यही डिफरेंस रहता है कि यहाँ पे हम इसको स्क्रेपिंग मेथड से क्लीन करते हैं जबकि वहाँ बैक वॉशिंग से होता है। ये हम आगे पढ़ेंगे। और न्यू बेड फिर हम उसके लिए कंस्ट्रक्ट करते हैं। तो अब जो हमने पूरा जो फिल्टर बॉक्स हमने जो पढ़ा था वो एक ओपन रेक्टेंगुलर बॉक्स होता है जिसका 2.5 टू 4 मीटर तक रहता है। वॉल्स जो रहती हैं स्टोन और ब्रिक सीमेंट की बनी हुई होती हैं। सुपरनेटेंट वाटर का जो रहता है वो 1 टू 1.5 मीटर तक रहता है। सैंड बेड जो है वो 1.2 मीटर तक रहता है और ग्रेवल सपोर्ट जो रहता है वो 0.3 मीटर एंड फिल्टर बॉटम जो रहता है 0.16 मीटर तक का रहता है। तो ये पूरे आ, उनके जो है डिस्क्रिप्शन दिए हुए हैं, ठीक है।
Now rapid sand filter, वो हमने पढ़ा था, ये वाला जो था वो स्लो सैंड फिल्टर है। अब हम लोग जो पढ़ रहे हैं नेक्स्ट वन वो है रैपिड सैंड फिल्टर। अब इसमें क्या रहता है रैपिड सैंड फिल्टर, यहाँ पे रॉ वाटर होता है, उसके साथ में एलम को मिक्स किया जाता है। तो इस वाले, इसको और इसको मिक्स करने वाले प्रोसेस को हम कोगुलेशन कहते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, इस वाले चैम्बर में मिक्सिंग चैम्बर रहता है जो कि फ्यू मिनट्स तक रहता है। नेक्स्ट मिक्सिंग चैम्बर के बाद में फॉर थर्टी मिनट्स फ्लॉक्यूलेशन होता है। स्लो एंड जेंटल स्टिरिंग होती है यहाँ पे। अब थोड़ा स्टिरिंग रहता है तो एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड फॉर्म हो जाता है। नेक्स्ट फ्लॉक्यूलेशन चैम्बर के बाद में सेडिमेंटेशन टैंक रहता है जो टू टू सिक्स आवर्स तक का रहता है। अब इसमें क्या रहता है सेडिमेंटेशन टैंक में, जो इम्प्योरिटीज एंड बैक्टीरिया जो रहते हैं वो सेटल डाउन हो जाते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पे फिल्ट्रेशन करते हैं, तो ये हमको प्यूरिफाइड वाटर देता है रैपिड सैंड फिल्टर के अंदर। बाद में हम यहाँ पे तो क्लोरीनेशन या फिर डिसइंफेक्शन के लिए हम क्लोरीन ऐड करते हैं और फिर क्लियर वाटर हमको मिलता है। तो ये दोनों में डिफरेंस थे, रैपिड सैंड फिल्टर और स्लो सैंड फिल्टर। अब इस, उसको हम स्क्रेपिंग मेथड से वॉश कर रहे थे, यहाँ हम बैक वॉशिंग मेथड से कर रहे हैं। तो reversing the flow of water through sand bed. अब हम लोग सैंड बेड से इस वाटर के फ्लो को रिवर्स कर देते हैं, तो ये बैक वॉशिंग हो गया है। तो rapid sand filter need frequent washing, daily, weekly. हम लोगों को मतलब डेली या तो क्लीन करना है उसको या वीकली करना है, depending upon loss of head, और ये एटलीस्ट फिफ्टीन मिनट्स लेता है। तो ये स्लो सैंड फिल्टर और रैपिड सैंड फिल्टर के डिफरेंसेस हैं कि भाई जो स्लो सैंड फिल्टर जो है, जिसे हम लार्ज एरिया ये ऑक्यूपाई करता है, ये लिटिल स्पेस ऑक्यूपाई करता है। इसका सैंड साइज 0.2 टू 0.3 mm है, इसका 0.4 टू 0.7 mm है। ये प्लेन सेडिमेंटेशन इसमें होता है या केमिकल कोगुलेशन से सेडिमेंटेशन रहता है। यहाँ वॉशिंग हम स्क्रेपिंग से करते हैं, यहाँ बैक वॉशिंग होती है। ये लेस स्किल्ड है, ये हाईली स्किल्ड ऑपरेशन है इसका। और रिमूवल ऑफ टर्बिडिटी दोनों की गुड है। कलर ये फेयर थोड़ा कम हटाता है, लेकिन ये ज़्यादा अच्छे से करता है। लेकिन इसमें बैक्टीरिया जो रिमूव है वो 99.9% तक रिमूव होता है या 98.99% तक रहता है। और यहाँ पे क्या रहता है, रॉ वाटर हमको स्टेगनेशन करना ज़रूरी रहता है, लेकिन यहाँ no need to store raw water. तो ये दोनों डिफरेंसेस हैं slow sand filter and rapid sand filter. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। क्लोरीनेशन एंड डिसइंफेक्शन जो है वो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ते हैं। अगर आपको ये पसंद आती है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.